कि वेल्कम बैग मैं फ्रेंड्स तो वार यूटीब चैनल एससे जी के मैथ आज हम लोग टॉप 40 किमस्ट्री क्यूस्ट्री क्यूस्ट्ट से एंसर करने वाले हैं जो आपके सामने हैं चलिए हम श्राट करते हैं बीना देर की हुए आज का पहला क्यूस्ट्ट है नीलात होता को अनीलाम से विजना जाता है एकर कहें उनला थोत हाको कौपर से शल्फट के नाम से भी जाना जाता है ठीक है और क्षेसे wszyscy और टू हुए बिधुत अब घटन का नियम किसे दौराद दिया गया है तो वहाइत है बेदृत इंपोर्टन का नियम किसको रिए गया थैं अंतक जरूर देखें ताकि आपकी नौलेज और ज्यादा इन्हेंस हो और अभी साइन्स का ब्याद ट्रेंड चला हुआ है और एलवे के सारे एक्जाम में साइन्स ब्यादिस मजबूत किरदार अपना निभारा है चलिए कुश्च नमर्ट 3 देखते हैं कुश्च नमर्ट 3 ह जिसका किसी आवर्त में आयनन विभाव सबसे अधिक होता है तो निस्क्रिए गैस के आयनन विभाव सबसे अधिक होता है तो निस्क्रिए गैस के अम लोग कुश्च नमर्ट 4 देखेंगे अध्यवी ग्रूप से परमुख लेड का आयस्क होता है तो अदेव ग्रूप से लेड का आयस के अगर जब भी पूछे तो बहुत गया ले ना Very common and important question Question number 5 है आधनिक आवर्सार्णी में तत्व के वरीकरण का आधार है तो आधनिक आवर्सार्णी में तत्व के वरीकरण का आधार है बढ़ता हुआ परमानु क्रमांक Question number 6 देखेंगे रशायनिक तत्व को उनके संकेत के रूप में व्यक्त करने का पहला पर्यास किसने किया तो बर्जिलियस ने रशायनिक तत्व को उनके संकेत के रूप में व्यक्त करने का पहला पर्यास किसने किया था तो बर्जिलियस ने Question number 7 है तत्व के रसायनी के बहुती गुर्ण उनकी प्रमानुष संख्य क्या वर्थ फलन होती है यह किसने कहा था या किसका यह सिद्धान था तो मुसले का ठीक है अब लोग कुश्च नमर एड देखेंगे बिन द्रमान वाले द्रवों के मिश्रण को अलग किया सकता है किस नियम तो प्रभाज आश्वन द्वारा ठीक है बिन द्रमान वाले द्रवों कमिश्रण को प्रभाज एस द्वारा अलग किया जा सकता है साबोन डौचेन्ट काम करते हैं साबोन डौचेन्ट काम करते हैं पायसिक करहन के सिदान्द पर ठीक है जिस सारा कुछ-एग ieving सिए, नि याद रखें को अंज्टिन नमट 10 है कौंसे एनजाइम है जो ग्लुकोज को अलकोहल में पर्विथित करता है तो न्जाइम में जय में जह जाइमेज है जो ग्लुकोज को अलकोहल सवाइम करता है ठीक है तेलों के हाट्राजनीक करण ons में पर्यों uninter네 नियान यानि की एनाई ठीक है सुद्ध जल की मोल अरता होती है तो 55.6 पर लिटर ठीक है सुद्ध जल की मोल अरता होती है 55.6 मोल लेटर अमलेवं भस्म के संजोग से बनते हैं लवन भस्म के संजोग से लवन बनते हैं पीएच मान का निर्धारण किया जाता है तो पीएच मान का निर्धारण किस ने किया था 16 देखेंगे कोलाइडी बिल्यन किस बीधी द्वारा सुध्य किया जाता है तो कोलाइडी बिल्यन अपोहन बीधी द्वारा सुध्य किया जाता है ब्लीचिंग पाउडर का रशानिक शुत्र है तो ब्लीचिंग पाउडर का रशानिक सुत्र है C-A-O-C-L-2 ठीक है C-A-O-C-L-2 ध्यान रखिएगा अलो, question number 18 देखेंगे, question number 18 है, वो धातु जो उस्मा का सरवाधिक चालक होती है, तो धातु कौन सी है, वो धातु है, चान्दी, ठीक है, वो धातु कौन सी है, चान्दी, धातु में सरवाधिक कम उस्मा चालक कौन सी है, ऐसा कौन सा तुझ जो सरवाधिक कम उस्मा चालक है, तो सीशा ठीक है सुसेदिक बोले तो चांदी अधातु यह समाने तो होती है तो अधातु का यह गून है कि वह अच्छे ऑक्सिकारक होते हैं अधातु जो भी होते वह अच्छे ऑक्सिकारक होते हैं अधातु के ऑक्साइड होते हैं अधातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं तो गूश्टेन नमार ट्वेंटिटू है वा धातों जिसकी क्रियासिलता सरवधिक पाई जाती है तो पोटेशियम सबसे अधिक सरवधिक किकी सलता पाई जाती है तो पोटेशियम जंग में पाय जाता है फिरस हाईडरॉक्साइड ठीक है अब हम लोग question 24 देखेंगे 18 क्यारेट सोने में सोना का परतिशत होता है तो 18 क्यारेट सोने में सोना का परतिशत कितना होता है तो 75% जितना क्यारेट भी पोल है अब उसका अब लोग 25 देखेंगे 25 है ओजन परतिकी मोटाई नापने में किसका पर्योग होता है तो जोन परतिकी मोटाई नापने में डॉप्शन एकाई का पर्योग होता है 26 रबबन के वलकीनी करन में पर्योग होता है थातु जिसको हाड्रोजन का आवशोसक का जता है तो वह होता है पैलेडियम परेडियम जो है धातु वह हाइड्रोजन का अपसोशक होता है धातु को जोड़ने अथवा काटने हितू परियोग होता है तो कौन सा परियोग होता है तो ऑक्सी हाइड्रोजन फ्लेम का ठीक है ऑक्सी हाइड्रोजन फ्लेम का उपयोग होता है जो धातु काटने वह थी तो डुटेरियम खुज की थी एलिशन ने ठीक है लोग 31 देखेंगे 31 है हिलियम गैसी खुज किस ने किया था हिलियम गैसी खुज किया था फ्रेंक लैंड और लोकेयर ने ठीक है चिंग फॉक्सफाइड का उपयोग होता है चुहा बीस के रूप में ठीक है 33 देखेंगे जल की अनू की सनचना कैसी होती है तो जल की अनू की सनचना होती है टेटराहेड्रल ओकेय दोस्तों enga 24 है तामविक अनिस्कर्शन समयना तब प्रिएक से होता है तामविक अनिस्करशन कौपर पाराइड से होता है ओक है ओक्ञ़ड़ तो कौक नाशक की रूप में परियोग होता है कौक नाशक की oppressor पॉल्लर है जो पर्योगत होता है तो बॉल्डियोक्स मिक्चेर एंड क्यूप्रिक नाइट्रेट ठीक है 36 देखेंगे चांदी का निस्कर्शन समानेता होता है चांदी का निस्कर्शन होता है और जेन टाइट से ओके एक क्वेश्चन और आंसर आप लोग बिल्कुल पूरा भाई थार्ट याद कर लें इसको यह बिल्कुल हमार रेलवेय में यह सेश्ची में अब तो साइन्स ट्रेंड चला हुए है हर तरफ आने वाला है वो नौन सेटी सेवन है सोन घूल सकता है सोना घूल सकता है हम लराज यह हम सोडियम डोनों में अई और नौम ट्रेट है पारे का समान एसक है सीने बार ओकि फ्रेंड्स जिने बार 38 है अमल्गम का अर्थ है तो अमल्गम का अर्थ है पारा है वह किसी अन्य धातु का मिसरन ओके अमल्गम क्या है पारा है किसे अन्य धातु का मिसरन question number 40 and the last question of this video आप सर प्रत्म अमोनिया घ्यास किस ने त्यार किया ठीक है दूस्तों and this is the last question of this video अब लोग को कैसा लगा वीडियो बिलकुल बता है comment जरूर करें और जादा जादा शेयर करें लाइक करें thank you friends